नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका होष्ट आरके और आप देख रहे हैं आरके टेडिंग तारीक है दोस्तों यहाँ पे 17 अक्टूबर 2020 हो सकता है यह वीडियो आज आपको नहीं मिले कल मिलेगा 18 अक्टूबर को मिलेगा तो यह सोंबार के लिए वैलिड यानि इस वीडियो में निफ्टी आईटी और फार्मा के अनल्सिस करूँगा सुमबार 19 अक्टूबर 2020 के लिए तो यह वीडियो और 17 तारीक को बन रहा है 17 अक्टूबर को लेकिन साथ पोस्ट 18 अक्टूबर को होगा तो चलिए यहाँ पे हम लोग निफ्टी के आईटी और निफ्टी के फार्मा स्टॉक्स को यहाँ पे लगा लेते और देखते हैं कौन सा आईटी स्टॉक्स कौन सा फार्मा स्टॉक किस जगह पे और उसका क्या सपोर्ट बनेगा क्या रेजिस्टेंस बनेगा तो सबसे पहले निफ्टी के फार्मा स्टॉक्स को यहाँ पे मै गया निफ्टी फार्मा मेटल मीट कैप फार्मा यह तो यह निफ्टी फार्मा क्या आगे सबसे पहले है अलकम लेबोटी को देखेंगे अलकम लेबोटी को मैंने जो थरजडे को भी बताया था आप लोगों को कि आपको 2650 के निचे सेल का पोशिशन बनाना है 2600 के टार्गेट के लिए हलाकि इसने जो लो लगाया 2630 का लो लगाया और वहीं पर जाकी यह रूख गया तो यह कहीं न कहीं अपना इस प्रिवेस जो हाई पॉइंट इस रेंज को आने की कोसिश करेगा जो कि लगब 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 अगर इसका प्राइज हम लोग मानके चल अगर यह उपर की तरफ में 2670 यह सब लेबल अपसाइड में ब्रेक करता है 2730 देन बाइसाइड चला जाएगा 2750 के टार्गेट के लिए कौन सा इस्टोक एलकम लेवाटीज अगला इस्टोक है औरो फार्मा तो औरो फार्मा का भी चाठी यहां पर में लोग लगाते और कि जो लेबल है वो आपके सामने आ रहा है देखिए औरो फार्मा डाउन साइड में आया कंट्यू चार से पानी लेंगे रिजिस्टेंस लेबल अभी भी वैलिड है रिजिस्टेंस हमारे पास जो वैलिड है वो रिजिस्टेंस हमारा है 850 रुपे का यह बार बार रिजक् हो रहा है एक बार अगर यह 850 को अपसाइड में ब्रेक करेगा देन यह उपर के लेबल 900 तक जाने की कोशिस कर सकता है तो 850 यह सब लेबल है अगर यह अपसाइड में 860 को अगर ब्रेक करेगा तो मस्त प्रॉफिट बनेगा 900 के टार्गेट के लिए लेकिन नीचे अगर नीचे किसी भी कारण बस 780 को ब्रेक कर देता है तो पॉजिशनल कॉल सेल साइड का बन जाएगा टार्गेट 750 का होगा और फार्मा में अगला श्टॉक है बायो कॉन चलिए हम लोग बायो कॉन को देख लेते हैं बायो कॉन को पोजिशन बनाने की कोशिश करेंगे 480 के उपर यही इंपोर्टेन लेबल है इसके पास 480 का 480 को जब तक यह ब्रेक नहीं करेंगा यह बहुत मुश्किल है इसके लिए यह लेबल यहां से जवरदस्थ गीरा यह इस्टॉक और वहीं से देखिए की एक रेंज बाउंड हो चुका यह इस्टॉक उस रेंज के अंदर जब तक यह इस्टॉक रहेगा हमको कोई भी ट्रेड नहीं करना है 480 ऊपर निकलेगा तो 500 का टार्गेट नीचे गर 430 को ब्रेक करेगा तो 400 तक का टार्गेट सेल्साइड में बायो कॉन दिखा सकता है केडला हेल्थ केर की बात करते तो चलिए केडला का भी चाट आपके सामने आ रहा है केडला दिखे फ्राइड को अच्छा मुमेंट दिखाया केडला ने अच्छा मुमेंट दिखाया लेकिन पोजिशन जो बनाना है हम लोगों को ध्यान से बनाएंगे 440 के उपर काने की कोशिश कर सकता है केडला नीचे अगर 410 को ब्रेक करेगा सेल करेंगे टार्गेट 400 से लेके 390 तक कब मिल सकता है सिपला की बात कर लें लेकिन दोस्तों बता दूं कि लाइब मार्केट में अगर कॉल चानल को जोईन करिएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लि यहां से अगर ड्रो करते तो यह 830 का एक रजिस्टेंस लेवल है और नीचे एक ट्रेल लाइन का सपोर्ट है उसको एक्शली यहां से अगर एक ट्रेल लाइन ड्रो करें तो यह एक ट्रेल लाइन का सपोर्ट है अब इस लेवल के इस ट्रेल लाइन का जब तक इस आप अगर आप चार्ट को रीड करते हैं तो पाते हैं क्या यह बड़े टाइम फ्रेम पर बिलकुल साइडवेज जोन में है आप ध्यान से देखिए बड़े टाइम फ्रेम पर साइडवेज जोन है यह इस्टोक ऊपर एक जोन बना कर रखा है 3350 के आसपास का रेजिस्टन जोन है नीचे एक सपोर्ट जोन बना कर रखा हुआ है यह जोन के अंदर जब तक रहेगा यह ट्रेड नहीं कर सकते हैं इंट्राडे में अगर प्रिवियस हाई या प्रिवियस लो को ब्रेक करता है तो मुमेंट बनेगा तो अगर यह मंडे के दिन 3250 को ब्रेक करता है देन हम बाई साइड जाएंगे टारगेट हमारा 3400 के आसप 50 को ब्रेक करता है बाई साइड जाएंगे 500 से लेके 5550 के टारगेट के लिए सेल कर सकते हैं अगर यह नीचे के लेवल 5000 का राउंड नंबर को ब्रेक करता है सेल करेंगे टारगेट 4900 से लेके 4850 तक का मिल सकता है डॉक्टर रेड़ी में अगला श्टॉक है लूपिन तो ल ब्रेक करके नीचे आया लेकिन वहाँ पर से अपने आपको बहुत अच्छे तरीके से होल्ड किया है लूपिन अगर आप यहां से देखें तो यह देगे यहां से इसने ब्रेक करके नीचे आया और नीचे आने बाद आप वापस उसी को उपर जाके क्लोज कर दिया तो आपको पता है उसका एक टार्गेट भी आ गिया तर लूपिन का दुबारा से निकलेगा तो दुबारा में एक्टिवेट हो जाएगा सन फार्मा 500 के नीचे अल्वेज निगेटिव इसलिए सेल करना 480 के नीचे 480 के नीचे अगर सन फार्मा निकलता है सेल करेंगे 470 के टार्गेट के लिए क्यूंकि important support जो ने 480 का अगर वो break कर देता है तो सेल करेंगे 470 के टार्गेट के लिए करना होगा 510 के उपर टार्गेट 520 का मिलेगा सन फार्मा में टोरेंट फार्मा की बात कर लेते हैं अगला इस्टॉक टोरेंट फार्मा देखिए उपर से reject के नीचे आया हुआ है लेकिन यहीं पर से एक support बना के गूमने की कोशिस कर रहा है यहां पर से इसका एक support लेवल activate होता है इस candle को अगर आप देखें तो यहीं पर से एक activate होता है support लेवल इस लेवल को अगर यह नीचे ब्रेक करेगा तभी यह कम जोड़ोगा और वह लेवल 2600 के आसपास का राउंड नंबर का रहा है हां अगर इंटाडे में यह नीचे की लेवल ब्रेक करता है 2680 को भी ब्रेक करेगा तो एक बाद सेल साइट जा सकता है टार् स्टॉक का नाम यहां पर में लिख देता हूं जिससे को कड्र है तो मैं व्ो कड्र को नाम यहां पर लिखूंगा वो कड्य लिमिटे न अब वोकड फार्मा का स्टॉक से यह आ गया और इसके बाद पिरामल है उसके बाद अजनता फार्मा है इस्ट्राइट्स फार्मा है गलेनमार फार्मा है देखिए वोकड ऊपर के सैड में जब तक ब्रेक नहीं करें 310 को कोई पोजिशन नहीं बनाएंगे 310, 312, 315 यह सब लेव इसके अलाबा है पिरामल तो चलिए हम लोग पी एल को देख लेते हैं और पी एल का जो एक्विटी स्टॉक है यह है पी एल जब तक 1375 याद है मुझे जहां तक 1375 जब तक ब्रेक नहीं करें पी एल तब तक यह मजा नहीं आने वाला है 1375 इंपॉंटर रजिस्टेंस जन वह जब तक ब्रेक नहीं करें आगा बाय बना सकते हैं नीचे कि साड में अगर 1260 ब्रेक करेंगे हम सेल करेंगे टारगेट 1200 कि इंट्राड में मैं अगर विजिए 303 को ब्रेक करता है बाय करेंगे 150 के टारगेट के लिए 1370 के target के लिए PL के बाद जो stocks है उस stocks का नाम यहां पर ले आता हूं उसका नाम है Glenmark Pharma तो चलिए Glenmark Pharma को चेक कर लेते हैं Glenmark Pharma का लेबल 300-505 ना 505 के उपर निकलने बाद वो positive हो जाएगा otherwise negative रहेगा तो 490 के पास-पास की closing है high five and it का लगा था 505 पर नज़र रखे 505 को अगर यह जिस दिन break करेगा 505 510 यह must moment बना कर देगा ऐसे मैंने पोजिशनल कॉल भी दिये हुए 505 के उपर यह activate हो जाएगा उसके बाद यह पंद्रा 520 से लेके 50 तक टार्गेट दे सकता है अगला श्टॉक है पिरांग ग्लेर्मार्प ब्रेक करता है तो 800 के टार्गेट की तरफ जाने की कोशिश करेगा अगर यह इंटाडे में नीचे की साइड में 725 ब्रेक करता है सेल करेंगे टार्गेट कहीं हमारा 700 का होगा इसके अलावा जो श्टॉक है एक और श्टॉक है वो है जनता फार्मा दोस्तों उसको भी हम ल बगाल लेते हैं देखते हैं क्या लेवल आ रहा है देखते हैं नहीं हम आपके सामने मापी चाहूंग चार्ट वह है अजनता फार्मा तो मज़ा आजाएगा राउंड नंबर को ब्रेक करेगा 1650 का टारगेट नीचे सेल कर सकते हैं हम लोग 1520 के नीचे टारगेट 1500 से लेके 1480 तक का मिल सकता है तो यह निफ्टी के फार्मा पर मेरा भी हो है तो फार्मा इस्टॉक्स पर भी हो है अब जरा मैं IT इस्टॉक्स को लगाँगा आद दुखोंगा कौन साइटी स्टॉक्स अपकिस लेवल पर ख़ड़ा है निफ्टी का आईटी स्टॉक्स टो चली यह बीस का इटी नहीं ले यह अगए निफ्टी कायटी लेना है यानिकी एनिसी का तो यह आगए निफ्टी का इस इसमें सबसे पहला प्तेटेट में टेट कँए जब तक शैडो से बाहर निकल ने डेते हैं अब शैड़ो का मतलब कहते हैं कि इंपॉर्टन लो से वो ब्रेक नहीं किया तो इसके अंतले यह support level 2450 का बहुत important support है उसके उपर positive है resistance है हमारा 2650 का अगर यह 2650 को break करता है यह 2600 को भी इंट्राडे में break करता है upside मगर यह 2600 को break करेगा 2650 का target आपको दिखा सकता है को फोर्ज सेल टेक के बात करते हैं सेल टेक ऐसे मंड जो फ्राइडे को है कितना positive था एस एल टेक साथ positive मोमेंट में close वा था तो यहां पर आया था के लिए एक important trend line है इसके पास अगर आप यहां से अगर आप मार करते हैं तो आप पाते हैं क्या कि इस टेलन के यह breakout करके breakdown करके नीचे close है तो टेक्निकली चार्ट थोड़ा तुभीक है positive होने के लिए कम से कम इसको 850 के उपर close करना पड़ेगा SEL टेक को इनफोसिस की बात कर लें बहुत ही volatile हो गया इनफोसिस दो दिनों में पचास पॉइंट उपर सो पॉइंट नीचे देड़ सो पॉइंट उपर 75 पॉइंट नीचे ऐसी कर रहा है अब देखिए यह जैसा निफ्टी का चार्ट है न सेम इसका चार्ट है अगर आप 50 से लेके 60 के target के लिए SEL करेंगे 1100 के नीचे target हमारा 1090 से लेका असी तक का मिल सकता है इनफोसिस में मंडे के दिन याद रखेगा इसके पास एक सपोर्ट है 2930 के असपास का अगर वह ब्रेक हो जाएगा तो सेल करेंगे target 2850 तक का बन सकता है बाइसाइट 3380 के ऊपर यह रेजिश्टन जोन है 3380, 3390, 3400 यह सब लेवल है ज्यादा बैतर होगा आप 3400 के ऊपर बाइका पोजिशन बनाए तो ज्यादा अच्छा है तब आके एक target 3500 के असपास का LTI में मिलेगा माइन ट्री की बात करते तो चलिए माइन ट्री का लेवल चेक कर लेते हैं माइन ट्री देखे सब उपर शुरू में तो यहाँ पे तो 200 पॉइंट का इसने खेल किया अकेला अभी देखे यह क्या है कि नीचे आया लेकि नीचे से कभर बहुत अच्छा किया कभर किया वापस नीचे आ गया अब ही हमें पोजिशन बनाना होगा तो 14 1450 के उपर बनाएंगा उसके पहले माइन ट्रीमिंग पोजिशन बनाने की गलती करना भी नहीं इसकी सिर्फ नजर रखेंगा 1450 के उपर पोजिशन बनाएंगा इसका चेक कर लेता हूं दोस्तों 1250 के उपर 1250 से 1350 चला गया 1450 ज्यादा बैतर होगा 1475 के उपर अगर निकल उसके बाद अगला इस्टों के नौकरी यानि इन्फोएज की बात कर लेते हैं इन्फोएज का क्या मुमेंट चल रहा है जोमेटो जोमेटो का स्वामित वह है इसके पास देखें 3800 को पर बाय का पोजिशन बनाएंगे इन्फोएज में 4900 के टार्गेट के लिए फिलाल औ और अगर यह नीचे की साइड में किसी भी कारण बस 3550 को ब्रेक करता है सेल कर देंगे वह गिर जाएगा नीचे 3500 के टार्गेट के लिए इन्फोएज यानि नौकी टीसियास पचिस सो को तैइस सो को पर बाय करवाय था उसके बाद तो इसने जवर्दस मुमेंट दिखाय अब 6 पर फाड़ के पैसा बना 3000 के आसपास का टार्गेट 29 तक आ चुका था लेकिन याद रखे कि अब मंडे के दिन जब तक यह अपने हाय को ब्रेक नहीं करें यानि 2780-2800 यह सब रेजिस्टेंस है जब तक उसके ऊपर नहीं ब्रेक करें बाय पोजिशन नहीं बनाएग अगर 2800 उपर निकलेगा तो एक बार 830 से लेके 50 तक का टार्गेट इन्फोसीज यह तीसीज दिखा सकता है सॉरी टेक महिंद्रा की बात कर लेते हैं तो टेक महिंद्रा में हमारा टार्गेट की आ रहा है वो भी चेक हो जाएगा अभी निकले टेक महिंद्रा नीचे से बाउंस करने की कोशिए लेकिन रजिस्टेंस है इसके पर 840 का 840 को ब्रेक करेगा देन 850 से लेके 60 तक का टार्गेट और बीप्रो की बात करते हैं तो बीप्रो अपना गैप को फिल कर चुका है अगर इसको बाउंस करना होगा तो चार्ट यहां पर हम लोग लगाते हैं और देखते हैं क्या लेवल आ रहा गिरते वे मार्केट में पीछ ने अच्छा मूमेंट दिखा था देखे दोनों दिन कंटिनू मस्त प्रोफिट बनाया तो अभी हमारे लिए पोजिशन तो नहीं बनेगा पोजिशन अब क्लोस करन अभी चार्ट भी देख लेता हूं साध वही होगा चार्ट 210 के उपर निकलने हुआ 220 से लेके 30 का टार्गेट और 190 के नीचे अगर यह निकलता थे 180 का टार्गेट यह तो मुझे याद है अभी आपके समने चार्ट आ रहा है देखे बिल्कुल 190 के नीचे निकला तो 172 तक का लो लगा दिया लेकिन 190 के नीचे क्लोज नहीं कर रहा हुसी के पाँ होल्ड कर रहा हुसके वापस अगर मंडे के दिन 180 नीचे ब्रेक करेगा देन 175 के टार्गेट के लिए सेल का पोजिशन बनेगा उपर जब तक यह 210 को ब कॉल पर आप करने के लिए टेलेगरम चैनल को जोइन कर लिजे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद